नमस्कार प्यारे विद्यार्थियों, Indian Aspirant Show में आपका स्वागत है। मेरा नाम चंद्रकांत शर्मा है और मैं भोपाल एकेडमी का डायरेक्टर हूँ। मैंने छः मेंस और तीन इंटरव्यू दिए हैं पीएससी के लिए और मैं आज आपको पीएससी के प्री और मेंस के लिए रणनीति बताने वाला हूँ। जो बच्चे 2024 और 25 के लिए प्री और मेंस अच्छे से पढ़ने चाहते हैं उनके लिए मैं ये कहना चाहता हूँ कि सबसे पहले आप सिलेबस को उठाइए, प्रीलिम्स की जो 10 यूनिट हैं उन मेन टॉपिक को मेंस के सिलेबस से मैच कीजिए और फिर अपनी तैयारी को मेंस कम प्री बनाने की कोशिश कीजिए। अगर आप प्री और मेंस को एक साथ लेके पढ़ते हैं, अगर आप 2025 की तैयारी करने वाले हैं तो आने वाले चार से पाँच महीने तक आपको चार से पाँच पेपर मेंस के कंप्लीट कर लेने चाहिए और उन मेंस के पेपर में से आपको प्री के लिए अगर कुछ पढ़ना है तो इसका एक ही फॉर्मूला होता है दोस्त, डेट, ईयर, प्लेस और पर्सन। अगर आप मेंस पढ़ रहे हैं और आप किसी डेट को, ईयर को, प्लेस को और पर्सन को कहीं पाते हैं तो आपकी कॉपी के साइड वाले कॉलम से बॉटम से लेके टॉप से लेके बॉटम तक आपको डेट, ईयर, प्लेस और पर्सन लिख लेने चाहिए। जैसे एक एग्जांपल मैं बताता हूँ, अगर आप किसी आंदोलन को पढ़ते हैं, मान के चलिए आप असहयोग आंदोलन पढ़ रहे हैं, तो असहयोग आंदोलन की डेट क्या थी, किस ईयर में शुरू हुआ था, कौन से व्यक्ति यानी कि पर्सन और प्लेस कहाँ से शुरुआत हुई थी। तो यदि आप मेंस के आंसर राइटिंग से प्लेस, पर्सन, डेट और ईयर निकालते हैं, मतलब डी वाई डबल पी ये निकालते हैं, तो आप मेंस और प्री दोनों एक साथ लेके पढ़ सकते हो। अगर हम प्री की बात करें तो प्री की पहली जो यूनिट है इंडियन हिस्ट्री, उसमें एक नया भाग जुड़ा है। उसके अलावा सारा जो पूरा पार्ट है वो आपको मेंस के पेपर की फर्स्ट यूनिट में भी देखने को मिल जाएगा। तो आप दोनों को एक साथ मिलकर पढ़ सकते हैं। इसके लिए आप आर एस शर्मा की प्राचीन हिस्ट्री की किताब पढ़ सकते हैं, आप इसके अलावा किसी कोचिंग संस्थान के नोट्स पढ़ सकते हैं, आप ल्यूसेंट से बेसिक जो युद्ध हैं उनको पढ़ सकते हैं, बड़ी बड़ी जो किसी राजा महाराजा की कहानी है उसको देख सकते हैं। तो इस तरह से आपका प्रीलिम्स में फर्स्ट यूनिट कंप्लीट हो जाएगा। अगर पेपर से यूनिट सेकंड की हम बात करें एम पी जी के, के आर्ट एंड कल्चर के लिए, तो इसके लिए बहुत सारी किताबें अवेलेबल हैं जिनमें से आप उनका प्रयोग करके और एमपी के आर्ट एंड कल्चर को अच्छे से पढ़ सकते हैं, हिस्ट्री को पढ़ सकते हैं। अच्छा, हिस्ट्री जब आप पढ़ रहे हो तो आप एक बात अच्छे से ध्यान रखिए कि मेंस के पेपर में जो सेकंड, थर्ड और फोर्थ यूनिट एमपी जीके से आती है उसे भी आप बहुत अच्छे तरीके से एक साथ मिलकर कर सकते हैं। फॉर्मूला मैंने बता दिया है, डेट, ईयर, प्लेस और पर्सन, ये चीज़ें वो है जो आपको फैक्चुअल डेटा देंगी और ये प्रीलिम्स में पूछे जाते हैं। तो सेकंड यूनिट पूरा एमपी का है और एक बार आप एमपी अच्छे से पढ़ते हैं सेकंड यूनिट में तो आप मान के चलिए कि मेंस में जहाँ जहाँ एमपी का आर्ट, कल्चर, जनजातियाँ या उनसे रिलेटेड कुछ भी टूरिज्म से आता है तो आप वहाँ पर अच्छा कर पाएंगे। यूनिट अगर हम थर्ड की बात करें तो उसमें आती है Indian geography. Indian geography paper part B यानी कि मेंस के साथ में भी लिंक हुए। तो अगर आप इंडियन ज्योग्राफी में पर्वत, पहाड़, झीलों, नदियों को पढ़ना चाहते हैं तो इसके लिए आप महेश कुमार वर्णवाल या पेरियार की किताब का सहारा ले सकते हैं। अगर आपको लगता है कि किताब बहुत डिटेल में है तो आप किसी कोचिंग संस्थान या अपने दोस्त के किसी के नोट्स ले सकते हैं, टॉपर्स के नोट्स देख सकते हैं, है ना। इसके बाद यूनिट फोर्थ में एमपी की ज्योग्राफी है। एमपी की ज्योग्राफी मेंस के पेपर के साथ भी लिंक करती है।
इसलिए आपको मेंस और प्री को एक साथ पढ़ना चाहिए। फिर आपको पढ़ना चाहिए कि पठार कौन सा ऊंचा है, पहाड़ कौन सा ऊंचा है, झील कौन सी छोटी है, कौन सी बड़ी है, कौन सी झील को रामसर समझौते में शामिल किया गया है, और अभी अभी करंट में कौन सा इंपॉर्टेंट प्लेस ऐसा है जहाँ पर कोई सबमिट हुई है, कोई पॉलिसी आई है, वहाँ से कोई योजना शुरू की है गवर्नमेंट ने। तो अगर आप ऐसा करते हो तो यूनिट फोर्थ भी आपकी बहुत अच्छी तरीके से तैयार हो जाएगी। और मेंस के लिए भी आप आंसर राइटिंग कर सकते हो। जैसे कोई योजना शुरू हुई तो योजना के लक्ष्य क्या है, क्या उद्देश्य है, लाभार्थी क्या है उसके, कहाँ से शुरू हुई है, किसने शुरू की है, और डेट, वही formula date year place person, ये भी हर जगह लागू होने वाला है। ये ज्योग्राफी में भी लागू होगा, हिस्ट्री में भी लागू होगा, इकोनॉमी में भी लागू होगा, साइंस में भी लागू होगा। अगर कोई मिशन जाने वाला है हमारा तो आपको सैटेलाइट पता करना है, आपको उसका लैंडर पता करना है, रोवर पता करना है, तो कब हुआ, कितनी तारीख को हुआ, उसको लीड कौन कर रहा था, इसरो के चेयरपर्सन कौन है, ये सारी चीज़ें आप प्रीलिम्स के लिए निकाल सकते हैं। और मेंस में जब आप लिखेंगे आंसर राइटिंग तो उसके लक्ष्य क्या है, उसके लाभ क्या होंगे, एडवांटेज डिसएडवांटेज, इन तमाम तरह चीज़ों को जो आप है अगर आप आंसर राइटिंग के साथ करेंगे तो आप इस पेपर को भी बहुत अच्छे तरीके से कर सकते हैं। फिफ्थ यूनिट और सिक्स यूनिट में इंडियन पॉलिटी, एमपी की पॉलिटी, इंडियन इकोनॉमी और एमपी की इकोनॉमी है, तो बजट है, इकोनॉमिकल सर्वे है, है ना। अभी जो वन डिस्ट्रिक्ट वन प्रोडक्ट की बात है, यहाँ से क्वेश्चन पूछे जाने हैं, तो एक लिस्ट को आप अच्छे से निकाल सकते हैं। गवर्नमेंट की ऑफिशियल वेबसाइट पर, मध्य प्रदेश की जनसंपर्क की साइट पर भी आपको ये आराम से मिल जाएगी, वहाँ से भी देख सकते हैं। या करंट अफेयर की मैगजीन जो आती है उसमें भी जीआई टैग वगैरह को आप अच्छे से पढ़ सकते हैं। इंडियन पॉलिटी में जाएंगे तो आप गवर्नेंस और कॉन्स्टिट्यूशन को दोनों को एक साथ पढ़ेंगे और ये वही टॉपिक हैं जो आपके पेपर सेकंड में मेंस में भी आपको देखने को मिलेंगे। तो आयोग हैं, जनजातीय जो विभाग हैं, उनके एक्ट के तहत जो जो कमीशन बनाए गए हैं वो उनके लक्ष्य क्या थे, इनको आप एक साथ पढ़िए। और मैंने जैसा कहा कि आप उसमें से प्री के लिए जो फैक्चुअल डेटा है उसको निकालते चलिए। तो मेंस के आंसर राइटिंग के साथ आप प्री भी करेंगे तो प्री भी कंप्लीट होगा आपका, मेंस भी, क्योंकि आपने चार पाँच महीने मेंस को देने हैं और एक एक करके पेपर पढ़ते जाना है। तो छः यूनिट आपकी प्रीलिम्स की कवर हो जाती है अगर आप इस तरह से पढ़ते जाते हैं। हाँ, इसके लिए आपको किताब कौन सी पढ़नी है तो आप सबसे पहले बिगिनर्स हैं तो आप लूसेंट को एक बार रीड कर लीजिए, अच्छे से रीड कर लीजिए। दूसरी बार जब उसको रीड करेंगे तो उसके जो कॉमन टॉपिक हैं उसको अपनी डायरी में नोट कीजिए। और अगर आपको लगता है कि इसके बाद आपको फैक्ट याद नहीं होते हैं तो आप लक्ष्मीकांत उठा सकते हैं, सुभाष कश्यप उठा सकते हैं, डी डी बसु उठा सकते हैं, लेकिन उनकी भाषा थोड़ी कठिन है तो किसी सरल भाषा की कोई और किताब या नोट्स किसी कोचिंग संस्थान के मिलते हैं तो आप उनका भी सहारा ले सकते हैं। छठी और सातवीं यूनिट की अगर तरफ हम चलें तो सिक्स यूनिट मैंने कहा कि इकोनॉमी है एमपी की और इंडिया की, तो दोनों को एक साथ आप अच्छे से कर सकते हैं। बजट क्या है, आत्मनिर्भर भारत को लेकर, ये सारी चीज़ों के लिए आप आर्थिक समीक्षा का सहारा ले सकते हैं, ऑनलाइन वेबसाइट का सहारा ले सकते हैं जहां पर आपको एसडीजी गोल मिल जाएंगे, वन डिस्ट्रिक्ट वन प्रोडक्ट की लिस्ट मिल जाएगी, तो उसको भी आप इस तरह से अच्छा कर सकते हैं। कुछ इकोनॉमिकल बॉडियाँ हैं जैसे वर्ल्ड बैंक है, आईएमएफ है, इनके क्या काम होते हैं, इनका मुख्यालय कहाँ पर है, इनमें कौन से सदस्य जोड़े गए हैं और उन सदस्यों को किस तरह से भाग लेने का मौका मिलता है, कौन अध्यक्षता करता है, अभी वर्तमान में चेयरपर्सन कौन है, तो ये सारी बातें आप वहाँ से निकाल कर और अपने मेंस के लिए और प्री के लिए एक साथ तैयार कर सकते हैं। सेवेंथ यूनिट की अगर मैं बात करूँ तो इसमें बेसिक साइंस है, जिसमें आपको सबसे ज़्यादा फोकस जो है वो इन्वायरमेंट पर, इकोलॉजी पर और इसके साथ बायो पर करना है, क्योंकि फिजिक्स केमिस्ट्री का सिलेबस इस बार कम किया गया है और बायो में आपको शरीर, मानव शरीर है, भोजन है, पोषण है, रक्त है, इसको अच्छे से पढ़ लेना है। ये मेंस में भी जब आप पढ़ेंगे तो थर्ड पेपर में जो बायो वाला पार्ट है वहाँ पर भी आपको देखने को मिल जाएगा। एट्थ यूनिट पर अच्छी पकड़ बनानी है और करंट अफेयर अच्छा करना है तो आपको पेपर पढ़ना चाहिए। और पेपर में पढ़ना क्या है, कोई योजना आई है सरकार की तो उसे देखिए, कोई खेल प्रतियोगिता हुई है तो उसको देख लीजिए। अगर भारत के किसी खिलाड़ी ने कोई इंटरनेशनल लेवल पर कोई गोल्ड मेडल जीता है, ओलंपिक में भाग लिया, कॉमनवेल्थ में भाग लिया या वर्ल्ड चैंपियनशिप में कोई पार्टिसिपेशन करके अपने देश का नाम रोशन किया, या मध्य प्रदेश का कोई खिलाड़ी विश्व स्तर पर कोई अच्छा परफॉर्मेंस देकर आया, तो उसके बारे में आप जानकारी जुटा लीजिए कि वो कौन सा खिलाड़ी है, उसका नाम क्या है, किस खेल को खेलता है। अगर एमपी का है तो फिर आप उसका जिला भी याद रखिए और खेल भी याद रखिए, क्योंकि ऐसा क्वेश्चन भी आपसे पूछा जा सकता है। फिर अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर बड़े बड़े सम्मेलन हो रहे हैं, है ना, जैसे कोप है, है ना, कोप का सम्मेलन हो रहा है या जी ट्वेंटी की बैठक हो रही है, तो ये कहाँ हो रही है, क्यों हो रही है, इससे क्या निकला है, कौन सी जो ट्रिटी है वो निकल के आई है। तो करंट अफेयर पर आपकी ये पकड़ होनी चाहिए। मध्य प्रदेश और भारत सरकार के द्वारा दिए जाने वाले सभी पुरस्कार, जिसमें आप साहित्य अकादमी पुरस्कार की बात करें हम, या इंटरनेशनल लेवल पर हम बात करें तो मैन बुकर पुरस्कार या नोबेल प्राइज़ किसको मिला है, 2024 का किसको मिलेगा, 23 का किसको मिला है, है ना। और 25 में अगर आप एग्जाम देने वाले हैं तो 24, 23 और 25 ये तीन आपको देखना होंगे। और नोबेल पुरस्कार देने वाली संस्था का नाम, मैन बुकर देने वाली संस्था का नाम। मध्य प्रदेश में आएंगे तो कालिदास, तुलसीदास, महात्मा गांधी, इकबाल सम्मान और शिखर खेल सम्मान पुरस्कार को अच्छे से आप देखिए तो एट्थ यूनिट आपकी अच्छी कंप्लीट हो जाएगी। और इन अवार्ड पुरस्कारों में आप भारत रत्न, पद्मश्री और पद्म विभूषण को भी जरूर देखिए, खासकर जिनको मध्य प्रदेश की जो पर्सनालिटी है, अगर उन्हें इस तरह का कोई पुरस्कार मिलता है तो उसको पढ़िए आप, और ये भी देखिए कि इसके पहले वाले साल में किसको मिला था, तो आपका एक बहुत अच्छा नोट्स तैयार हो जाएगा। हाँ, एक मैं सलाह दूंगा कि जब आप इस तरह के नोट्स की तैयारी कर रहे हैं तो उसके नीचे चार से पाँच लाइन छोड़ दीजिएगा किसी भी टॉपिक को। अगर कोई खेल प्रतियोगिता है तो चार लाइन नीचे छोड़िए, क्योंकि अगर आप मान के चलिए आपका पेपर थोड़ा लेट होता है तो नए साल का भी अगर कोई पुरस्कार मिलेगा तो उसी लाइन में हम एक ही बार में तैयार कर लेंगे, तो एट्थ यूनिट भी हमारी कंप्लीट हो जाएगी। आईसीटी पढ़ने के लिए आपको पेपर थर्ड उठाना होगा और उसकी जो कंप्यूटर वाली आईसीटी वाली यूनिट है उसको और प्रीलिम्स की आईसीटी की यूनिट को अच्छे से तैयार करना होगा। Good governance, e governance, governance में जो अभी अभी नए नए एप्लीकेशन लॉन्च हुए हैं, सरकार की नई रणनीतियाँ लॉन्च हुई हैं, उनको देखना है आपको, है ना। इसके अलावा आईसीटी में क्या डेवलपमेंट हुए हैं, सीडेक के द्वारा कौन सा सुपर कंप्यूटर बनाया जा रहा है, है ना। इसके अलावा इसरो ने कौन सा मिशन भेजा है, कौन सा वैज्ञानिक किस उपलब्धि के साथ जुड़ा रहा है, तो एट्थ यूनिट में आप इन सबको तैयार अच्छे से कर सकते हैं।
इसके लिए आप किसी किताब के भरोसे ना बैठे तो ज़्यादा उचित होगा। इसके लिए आप इंटरनेट पर जाएं, ऑफिशियल वेबसाइट पर जाएं और उन ऑफिशियल वेबसाइट से आप डेटा को कलेक्ट करें। अगर इसमें आपको कोई दिक्कत आती है तो आप किसी भी कोचिंग संस्थान के नोट्स पढ़ के देखिए, इतनी सारी जगह पे फोटोकॉपी अवेलेबल होती है, या कोचिंग से भी आपको मिले हैं तो एक बार उन्हें फिल्टर कीजिए और अपने लिए जो उचित हो सकता है उसको अपनी कॉपी में, नोटबुक में, डायरी में लिख लीजिए, तो वो आपके लिए बहुत अच्छे तरीके से काम आ जाएगी। टेंथ यूनिट इस बार नहीं जुड़ी है, इसके लिए आपको हिंदी ग्रंथ अकादमी की जो किताब आती है संपदा या जनजातीय जो विकास की किताब है उसको अच्छे से पढ़ लेना चाहिए। अगर आपको कहीं दिक्कत आती है तो आप किसी चैनल के माध्यम से आप समझ सकते हैं कि जनजातियों में आपको कहाँ दिक्कत आ रही है, क्योंकि जनजाति वाला पार्ट ऐसा है जो मुख्य परीक्षा की बहुत सारी यूनिट में शामिल है, प्रीलिम्स में भी शामिल है, मेंस में भी शामिल है। तो एक बार किसी जैसे भील है तो भील जनजाति में भगोरिया सबसे इंपॉर्टेंट त्यौहार है। भगोरिया क्यों होता है, कब होता है, उतने कितने दिनों तक चलता है, कहाँ कहाँ पर होता है और किस लिए होता है, ये सारी चीज़ों को आप अगर मेंस के तरीके से लिखना सीखेंगे तो प्रीलिम्स में आपके लिए बहुत आसान हो जाएगा। मध्य प्रदेश की जो पिछड़ी जनजातियाँ हैं, बैगा है, सहरिया है, इनका इलाका के इलाका कौन सा है, किस एरिया किस रीजन की है, इनके बहुत प्रमुख प्रमुख त्यौहार कौन से हैं, विवाह की पद्धतियाँ कौन सी हैं, इनको भी आप अच्छे तरीके से पढ़ सकते हैं। और इसके अलावा प्रमुख जनजाति व्यक्तित्व क्या है, बोलियाँ क्या है, कौन से इलाके में कौन सी बोली बोली जाती है, और जनजातियों की जो उपजातियाँ हैं जैसे भील की बिलाला है, गौड़ की ओझा है, प्रधान है, सोलाहस है, कोयला भूतेस है, है ना, बैगा की है, कोरको की है, तो इन सभी जातियों की उपजातियाँ, उनके प्रमुख त्यौहार, उनकी लोक संस्कृति और लोक कला को आप अच्छे से पढ़ेंगे तो मुझे लगता है कि मेंस में जहाँ जहाँ पर जनजाति समाज से लेकर जो प्रश्नावली बनेगी, समाज के स्तर पर, तकनीकी के स्तर पर, आंदोलनों के स्तर पर, तो सबको आप एक साथ जोड़कर उसे पढ़ सकेंगे। तो दसवीं यूनिट पर थोड़ी सी ध्यान देने की ज़रूरत है क्योंकि इस बार नया सिलेबस जोड़ा गया है 2025 वालों के लिए, अभी से उसको अच्छे से तैयार करनी चाहिए। तो आप प्रीलिम्स में इस तरह से कर सकते हो। तो अगर आप प्रीलिम्स में, मैंने कहा कि आप एमपी को फोकस कर लें तो आप second unit, fourth unit, fifth और सिक्स यूनिट का कंबाइंड जो एमपी वाला पार्ट है तो आप 40 से 45 क्वेश्चन बहुत अच्छे से बना सकते हैं। इसके बाद आप कोर सब्जेक्ट में हिस्ट्री, पॉलिटी, इकोनॉमी, साइंस इनको पढ़ सकते हैं। करंट अफेयर तो आपको पढ़ना पड़ेगा क्योंकि करंट अफेयर से 7 से 8 क्वेश्चन आते हैं और वो तो आपसे तभी बनेगा जब आपकी पकड़ करंट पर होगी। आप उसके लिए किताबें भी प्रयोग कर सकते हैं। करंट अफेयर के लिए बहुत अच्छी मैगजीन्स भी आती हैं, है ना, नेशनल लेवल की भी आती हैं, एमपी लेवल की भी आती हैं, तो वो भी आप कर सकते हैं। ठीक है, अगर हम बात करें मेंस को लेकर तो मेरी सभी स्टूडेंट के लिए ये बहुत अच्छी सलाह होती है कि जब आप तैयारी के पहले चरण में होते हैं तो कुछ समय पढ़ने के बाद आपको तुरंत ही मेंस की तैयारी में लग जाना चाहिए। जब आपको पता है कि आपको जो मेंस है वो 2025 में देना है तो फिर आप प्रीलिम्स की तैयारी ना करते हुए सबसे पहले मेंस के पेपर वन से शुरुआत करें, फिर पेपर टू तैयार करें अच्छे से। पेपर थ्री को आप बीच में चाहे तो छोड़ सकते हैं और इसके बाद आप चाहें तो सीधा आप जाइए पाँचवें पेपर पे, जहाँ पर आप हिंदी को बहुत अच्छे तरीके से तैयार करें। ऐसे राइटिंग आपको जब भी लगे आप एक सैटरडे और संडे में एक ऐसे राइटिंग करते रहें, जो भी टॉपिक दिए हैं पत्र लेखन करते रहें और पेपर में आप टेंडर के पेन टेंडर के ऊपर नज़र बनाए रखें कि टेंडर की प्रक्रिया क्या है। आप ये ध्यान दें कि निविदा किसको कहते हैं, आप ये ध्यान दें कि सरकार विज्ञापन किस तरह से निकालती है, आप ये ध्यान दें कि सरकार आदेश किस तरह से निकालती है और वही सरकारी फॉर्मेट जो है अपनी कॉपी में नोट करें और उसमें जो डिटेल है, जो परीक्षा में जब क्वेश्चन पूछा जाएगा तो उस क्वेश्चन को उस पर फ्रेम कर दें, बाकी पत्र वैसे ही का वैसा आपको देखने को मिल जाएगा। हिंदी में इस बार नया डेवलपमेंट किया गया है, नई चीज़ें जोड़ी गई हैं, तो उसमें आपको रस छंद जो है वो अच्छे से पढ़ने हैं, क्योंकि अलंकार इस बार से समाप्त कर दिए गए हैं। तो रस क्या है, रसों की परिभाषा, अलंकार क्या है, छंद क्या है, सॉरी छंद की परिभाषा, छंद कितने प्रकार के होते हैं, वर्णिक छंद क्या होते हैं, मात्रिक छंद क्या होते हैं, इनको अच्छे से आप पढ़ेंगे। ये आपको एट्थ नाइन्थ टेंथ की जो हिंदी की किताबें हैं उनमें भी मिल जाएगा, या बाजार में हिंदी की बहुत अच्छी किताबें आती हैं। खासकर अभी देवनागरी जो पब्लिकेशन है उसमें मयंक शर्मा की हिंदी की जो किताब है आप उसको पढ़ सकते हैं, बहुत अच्छे तरीके से बनाई है। अगर वो समझ में नहीं आती है आप तो पृथ्वीनाथ पांडे पढ़ सकते हैं। पृथ्वीनाथ पांडे से आप पर्यायवाची, विलोमार्थी, मुहावरे, कहावतें इनको निकाल सकते हैं और बाकी सारी चीज़ें कट टू कट जो आपको अगर सिलेबस में चाहिए तो आप देवनागरी की पुस्तक जो है उसको आप ले सकते हैं हिंदी के लिए। पेपर फोर्थ में इथिक्स है और इथिक्स में कुछ नई चीज़ें जोड़ी गई हैं। थिंकर्स जो हैं वो इथिक्स के हैं। एक चीज़ मैं कहना चाहूँगा कि जो पॉलिटी के पेपर सेकेंड और पेपर फोर्थ में जो थिंकर हैं उनकी दोनों की पढ़ने की अप्रोच अलग होगी। इथिक्स में आपको नैतिकता, मोरल वैल्यू पर ध्यान ज़्यादा देना है। पॉलिटी में आपको कानूनी और पॉलिटिकल राजनीतिक विचारधारा को ज़्यादा प्रेरित करते हुए पढ़ना है। तो दोनों की डायमेंशन जो है, जिन दोनों की जो थॉट प्रोसेस है वो एकदम अलग अलग होने वाली है। तो आप इस तरह से फोर्थ पेपर को, इथिक्स को तैयार कीजिए, एप्टीट्यूड अच्छे से तैयार कीजिए, मनोवृत्ति वाला पार्ट जो है वो अच्छे, सत्यनिष्ठा क्या होती है, एम्पैथी, सिंपैथी है ना, करप्शन उसको दूर कैसे किया जा सकता है। जब आप करप्शन को दूर करने की बात कर रहे हैं तो यहाँ पर आप कानूनों से ज़्यादा इथिक्स और मोरल वैल्यू की बात कीजिएगा, क्योंकि ये पेपर नीति शास्त्र का है। तो यहाँ पर मोरल वैल्यू की ज़्यादा वैल्यू है अपेक्षाकृत कानूनी कानूनी बात की। अगर यही सेकेंड पेपर में पूछा जाए तो वहाँ पर हम कानून की बात करेंगे और एथिक्स के पेपर में अगर ये पूछा जाएगा तो हम मोरल वैल्यू की बात करेंगे। पेपर थर्ड में इस बार नया जो है, नया नई चीज़ों को जोड़ा गया है। पेपर थर्ड की जो पार्ट ए है उसमें इकोनॉमिक्स है और पार्ट बी में साइंस के साथ में आयुष, चिकित्सा, हेल्थ और मेंटल हेल्थ इन सबको जोड़ दिया गया है। तो ये एक नया सिलेबस है, इसके लिए आपको अच्छे से पढ़ना होगा। इसके लिए आप किसी कोचिंग संस्थान के नोट्स या आयुर्वेद की वेबसाइट पर जाकर जो उसके बेसिक आयुर्वेद की जो कॉन्सेप्ट हैं उनके लिए मटेरियल हिंदी और इंग्लिश में दोनों में पड़ा हुआ है, तो आयुष डिपार्टमेंट की वेबसाइट पर जाकर आप निकाल सकते हैं। आयुष की नई स्कीम निकाल सकते हैं। सिकल सेल एनीमिया जैसी जो बीमारी है उसको दूर करने की बात जो है उसे आप निकाल सकते हैं। और इकोनॉमी के लिए आप आर्थिक समीक्षा लीजिए। हाँ, प्रतियोगिता दर्पण का जो अर्थव्यवस्था का विशेषांक आता है उसे भी आप पढ़ सकते हैं, क्योंकि वो करंट के डेटा के साथ में इकोनॉमिक्स की तैयारी कराता है, तो वहाँ से आपको मिल जाएगा।
इसके अलावा अगर आप और भी जो एमपी की इकोनॉमिक्स है उसके लिए तो आप एमपी की जो भी किताब पढ़ेंगे उस किताब में आपको एमपी का डेटा मिल जाएगा। लेकिन जब बजट आएगा फरवरी मार्च में तो आप वहाँ से जो आर्थिक समीक्षा के आंकड़े हैं, जो बजट के आंकड़े हैं, उनको निकालिएगा और अपने मेंस के आंसर में उस डेटा को ज़रूर रखिएगा, क्योंकि जब आप मेंस में आंसर लिखते समय डेटा की बात करते हैं तो आपका आंसर वहाँ पर बहुत अच्छे से जस्टिफिकेशन देता है आपके नॉलेज को, कि आपको ये पता है कि वर्तमान में जो इकोनॉमिकल ग्रोथ क्या है, जीडीपी क्या चल रही है, प्राइमरी सेकेंडरी सेक्टर का क्या योगदान है, तो ये आपको देखने को मिलेगा। और अगर आप इसके बारे में अच्छे से पढ़ लेंगे तो आप ये मान के चलिए कि आप प्रीलिम्स में भी करके आ जाएंगे और मेंस में भी आपको आंसर राइटिंग का अच्छे से मिल जाएगा। तो यदि आप प्री और मेंस को एक साथ लेके चलेंगे, क्योंकि आपके पास वक्त है, जो 2025 का जो मेंस लिखने वाले हैं उनको पहले मेंस कम प्री ही पढ़ना चाहिए। हाँ, जो 2024 का जो अभी प्रीलिम्स हो जाए होएगा उसके बाद जो मेंस लिखने वाले हैं उनको बहुत अच्छी रणनीति ये है कि पहले आप पेपर फिफ्थ पढ़िए, सिक्स पर सैटरडे संडे काम करते चलिए, फिर पेपर फर्स्ट और सेकंड उठाइए और अंत में थर्ड और फोर्थ पेपर। इसको आप ऐसे सीक्वेंस में अगर पढ़ेंगे तो सोर्स आपके लिए बहुत सारे मार्केट में अवेलेबल हैं, किताबें अवेलेबल हैं, आप उनका प्रयोग कर सकते हैं। अगर आपके पास समय कम है तो आप जो भी कोचिंग संस्थान है, जो भी किताब है, आप मार्केट में जाइए, उसे पढ़िए, उसकी भाषा शैली पर गौर कीजिए। अगर वो आपको समझ में आती है, उसकी भाषा सरल और सहज आपको लगती है तो आप ले सकते हैं, उसे भी पढ़ सकते हैं। लेकिन इसके बावजूद भी अगर आपको ऐसा लगता है कि नहीं, आपसे खुद से तैयारी नहीं होती है, तो इसमें हमारी टीम भोपाल एकेडमी भी आपकी सहायता कर सकती है। इसके लिए आप हमसे काउंसलिंग कर सकते हैं, हमारी टीम से बात कर सकते हैं, आप मुझसे भी बात कर सकते हैं। इसके लिए डिस्क्रिप्शन बॉक्स में हमारे कॉन्टैक्ट नंबर होंगे, को हमारे कोर्सेज़ के बारे में भी आपको डिटेल मिल सकती है। तो अगर आपको अपने तरीके से तैयारी करने में कोई कठिनाई आ रही है, आपको कोई मार्गदर्शन चाहिए, तैयारी के समय बीच में कुछ ऐसी चीज़ें आती है कि आपकी आंसर राइटिंग में कहीं कोई कमी है, उसको कैसे इम्प्रूव किया जा सकता है, तो इसके लिए भी हमारा निःशुल्क मार्गदर्शन आपके लिए उपलब्ध रहेगा। तो आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाकर हमारी बाकी की डिटेल देख सकते हैं और सभी लोगों को मेरी बातें समझ में आई होंगी। Thank you so much, thank you Indian Aspirant Show, जिन्होंने मुझे ये मौका दिया कि मैं आपके साथ इस रणनीति पर चर्चा कर सकूं। तो पढ़ते रहिए, मस्त रहिए, स्वस्थ रहिए।